नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ मुख्य खबरों से। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी कर सूचियों में अब तक 136 उम्मीदवार घोषित कर चुकी है, लेकिन कई उम्मीदवारों का विरोध हो रहा है। नए जिले मऊगंज से दो बसों से कार्यकर्ता प्रदेश भाजपा कार्यालय पहुँचे। उन्होंने मऊगंज के वर्तमान विधायक और प्रत्याशी प्रदीप पटेल पर सनातन विरोधी होने का आरोप लगाते हुए टिकट बदलने की मांग रखी। रीवा जिले के सिरमौर विधानसभा अंतर्गत अतरैला में पंजाब के CM भगवंत मान और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री डॉक्टर संदीप पाठक ने चुनावी सभा की। दोनों नेताओं ने आप प्रत्याशी सरिता पांडे के पक्ष में समर्थन मांगा, जनता से जिताने की अपील की। कहा है कि प्रदेश में परिवर्तन की लहर है, पिछले चुनाव में भी परिवर्तन हुआ पर खरीद फरोख्त के चक्कर में सरकार गिर गई। मान्य केंद्र की मोदी और राज्य की शिवराज सरकार पर जमकर निशाना साधा। 2019 में रीवा लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के प्रत्याशी रहे पूर्व विधानसभा अध्यक्ष स्वर्गीय श्रीनिवास तिवारी के पोते सिद्धार्थ तिवारी राज अपनी पार्टी कांग्रेस से नाराज चल रहे हैं। सिद्धार्थ रीवा जिले के त्योंथर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी के तौर पर टिकट चाहते हैं। वे लंबे समय से क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं। कांग्रेस ने अभी तक प्रत्याशी घोषित नहीं किए हैं, लेकिन सिद्धार्थ को त्योंथर से टिकट न मिलने की जानकारी मिली, इस वजह से वे पार्टी से नाराज हो गए। उनके कई समर्थकों ने कांग्रेस से इस्तीफा तक दे दिया। रीवा कलेक्टर श्रीमती प्रतिभा पाल द्वारा आगामी विधानसभा चुनाव के निष्पक्ष संपादन हेतु मदिरा के अवैध विक्रय, संग्रह एवं आश्वासन पर कार्रवाई हेतु विशेष उपलम्बन दल का गठन किया गया है। उक्त दल द्वारा आज व्रत चाक घाट एवं सिरमौर में कार्रवाई की गई। इस कार्रवाई में कई लीटर कच्ची मदिरा और कई किलोग्राम लाहन पकड़े गए हैं। सतना जिले की मेहर सीट से बीजेपी विधायक नारायण त्रिपाठी की कांग्रेस में वापसी हो सकती है। लंबे समय से बीजेपी से खफा चल रहे नारायण की सीट पर भाजपा ने श्रीकांत चतुर्वेदी को प्रत्याशी घोषित किया है। इसके बाद नारायण ने घर वापसी की तैयारी शुरू की है। सूत्र बताते हैं कि शनिवार को नारायण कांग्रेस की सदस्यता ले सकते हैं। नारायण त्रिपाठी का हनी ट्रैप मामले में नाम आ चुका है। ग्वालियर में गुर्जर आंदोलन के आह्वान पर समर्थन करने ग्वालियर आ रहे हैं भीम आर्मी के नेता चंद्रशेखर आजाद उर्फ रावण। रविंद्र भाटी, अतुल प्रधान को मुरैना पुलिस ने सराय छोला थाना क्षेत्र स्थित चंबल नदी के पास अल्लाबेली चौकी पर बने चेकिंग पॉइंट पर गिरफ्तार कर लिया है। यह गिरफ्तारी की कार्रवाई मुरैना, ग्वालियर और उत्तर प्रदेश पुलिस ने मिलकर की है। 12 अक्टूबर गुरुवार को गुर्जर आंदोलन के आह्वान के बाद पुलिस अलर्ट मोड पर थी और शहर भर में 4000 पुलिस जवान तैनात किए गए थे।
नवरात्र पर्व और दीपावली के त्योहार के बीच प्रदेश में होने वाले चुनाव प्रचार में राजनेता पूजा के बहाने सभा नहीं कर सकेंगे। धार्मिक कार्यक्रमों के साथ धार्मिक स्थलों के मामले में भी चुनाव आयोग ने अपनी रणनीति साफ कर दी है। इसमें कहा है कि प्रदेश में विधानसभा चुनाव के दौरान कलेक्टर और उनके अधीनस्थ अफसर किसी भी धार्मिक स्थल के परिसर में सभा की अनुमति नहीं दे सकेंगे। चुनाव आयोग ने इस मामले में सख्त हिदायत देते हुए अनुमति देते वक्त इसका ध्यान रखने को कहा। इंदौर में हाथ में फुंसी का इलाज करवाने कथित डॉक्टर के पास गए एक व्यक्ति के हाथ में इन्फेक्शन फैलने से मौत हो गई। जांच में पता चला कि डॉक्टर ने क्लिनिक बोर्ड पर तो एमबीबीएस एमएस लिख रखा था, लेकिन उसके पास डिग्री ही नहीं थी। दवाइयों के नाम तक फर्जी डॉक्टर पढ़ नहीं पाया। चार साल बाद मामले में कोर्ट ने सजा सुनाई। मध्य प्रदेश के CM shivrajsinghchauhan का कहना है कि मैं प्रियंका जी से सवाल पूछना चाहता हूं कि आपकी पार्टी के नेता पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पीएफआई पर कार्रवाई का विरोध कर रहे हैं। पीएफआई टेरर फंडिंग करती है, आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त है, बैन लगा हुआ है, देश की दुश्मन है, उस पर कार्रवाई अगर होती है तो दिग्विजय सिंह विरोध करते हैं। क्या यही कांग्रेस का स्टैंड है? आतंकवादियों को महिमा मंडित करना, सर्जिकल स्ट्राइक का विरोध करना, पीएफआई पर कार्रवाई का विरोध करना। इन दिनों श्राद्ध पक्ष चल रहा है। सभी अपने पितरों को मोक्ष प्रदान करने के लिए श्राद्ध में तर्पण कर रहे हैं, लेकिन गुरुवार को उज्जैन के रामघाट पर एक संत ने उनके आश्रम में अब तक मृत गायों को मोक्ष प्रदान करने के लिए श्राद्ध तर्पण का आयोजन किया। इसमें पाठकों ने मंत्रोच्चारण किया और खुद संत ने 5000 गायों का श्राद्ध कर तर्पण किया। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.